एडी वीटग्रास के यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। इस वीडियो में आपको Shashi जी डिमॉन्स्ट्रेट करके दिखाएंगी कैसे आप अपने किचन गार्डन में करेले के पौधे को लगा सकते हैं, मिट्टी या ग्रोइंग मीडियम को कैसे तैयार कर सकते हैं और मिट्टी में कौन सी कौन सी खाद कितनी मात्रा में डालनी है। इस साल करेले को बीज से तैयार करने के बजाय हमने नर्सरी से इसका पौधा खरीदा। We hope कि इस साल करेले की उपज पिछले सालों से भी अच्छी होगी। अपनी छोटी सी बालकनी में सब्जी उगाते हुए हमारा चौथा साल है और हम हर साल करेले का पौधा लगाते आए हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं ही होंगे कि करेले का पौधा वाइन वैरायटी यानी कि बेल प्रजाति का होता है। जगह की कमी की वजह से हमने करेले के लिए पहले साल में ही बांस का छप्पर बनाया था, जो बढ़ते बढ़ते पूरी बालकनी की लेंथ तक फैल गया है। अभी आप जो कोने में बेल देख रहे हैं वो एक एक साल के अंगूर की बेल है। मिट्टी तैयार करने के लिए पहले हमने गमले से आधी मिट्टी निकाल ली, फिर बाकी बची मिट्टी को खोद खोद के लूजन अप कर लिया, यानी कि भुरभुरा कर लिया। करेला एक एनुअल प्लांट है। ये एक साल के अंदर में ही अपनी लाइफ साइकिल पूरी करके मर जाता है। करेले की बेल बड़ी तेज़ी से साल भर बढ़ती रहती है। इसकी बेल साल में 20 फुट या से ज़्यादा भी बढ़ जाती है। चूँकि ये बड़ा पौधा है तो इसकी ग्रोइंग मीडियम या मिट्टी को तैयार करते वक्त ध्यान रखना पड़ता है कि इसे साल भर पूरी मात्रा में न्यूट्रिशन या इसकी खुराक मिलती रहे। इसलिए करेले के पौधे को लगाने के लिए हम अपने पास उपलब्ध सबसे बड़े गमले का इस्तेमाल हर साल करते आए हैं। इस साल भी हम उसी गमले का इस्तेमाल कर रहे हैं। मिट्टी को अच्छी तरह से भुरभुरा करने के बाद इसमें हमने बराबर मात्रा में वर्मी कंपोस्ट, लीफ कंपोस्ट और कुछ अधिक फॉस्फेट वाली खाद डाल के ऊपर तक भर दिया। फिर इसमें हमने थोड़ी सी बोन मील और मास्टर जैम को भी मिला दिया। मास्टर जैम जैसा कि आप जानते होंगे सी वुड से बनती है। हम इंसानों की तरह पौधों को भी छोटी मात्रा में कुछ मिनरल्स चाहिए होते हैं, जैसे कि कैल्शियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम, जिंक इत्यादि। ये मिनरल्स पौधे की हेल्थ के लिए ज़रूरी होते हैं और साथ में ये पौधे की फल और फूल बनाने की कैपेसिटी को भी बढ़ाते हैं। बोन मिल्स और मास्टर जैम ये सारे मिनरल्स जो हैं पौधों को उपलब्ध कराते हैं। बालकनी में टेरेस गार्डन बनाते समय एक और चीज़ का ध्यान रखना पड़ता है, वो है गमलों का वजन। तो गमले के वजन को कम करने के लिए आप इसमें मिट्टी की जगह काफ़ी मात्रा में कोकोपीट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कोकोपीट गमले के वजन को तो कम करता ही है, साथ में गमले के अंदर में नमी बनाए रखने में भी काफ़ी मदद करता है।
अब सारी चीज़ों को ऊपर नीचे हिलाकर हम लोग गमले में अच्छी तरह से मिला लेंगे। पिछले साल दिसंबर 2016 में करेले की बेल सूख गई थी और हमने बेल को काट कर गमले की मिट्टी को ऐसे ही छोड़ दिया था। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मिट्टी में जड़ें नज़र नहीं आ रही हैं। करीब दो महीने के समय में इसकी जड़ें नेचुरल कंपोस्टिंग के द्वारा खाद में बदल गई। हमने गमले में ड्रिप इरिगेशन की पाइप को लगा छोड़ दिया था, जिससे कि गमले में नमी बनी रहे और नेचुरल कंपोस्टिंग की मदद करे। मिट्टी को अच्छी तरह से मिलाने के बाद अब बारी है करेले के पौधे को बड़े गमले में लगाने की। अगर छोटे गमले से पौधा नहीं निकल रहा हो तो गमले को उल्टा करके इसकी किनारी को हल्की चोट मारे, इससे ही आसानी से निकल जाएगा। इस पौधे को हमने 24 जनवरी को खरीदा था, जो कि उस समय करीब 10 दिन का था। इस हिसाब से यह पौधा करीब आज की डेट में चौंतीस दिन का है। जो लोग नर्सरी से पौधा ना खरीद, सीधे बीज से उगाना चाहते हैं, वे डायरेक्ट बीज गमले में ही लगा सकते हैं। या फिर चार पाँच बीज को छोटे गमले में लगा के उनमें से सबसे हेल्दी पौधे को सिलेक्ट करें और बड़े गमले में लगा लें। हमारी बालकनी में सुबह से करीब दो बजे तक डायरेक्ट धूप आती है। करेले के पौधे को अच्छी तरह से बढ़ने और खूब सारे फल देने के लिए कम से कम आठ घंटे की सूरज की सीधी रोशनी चाहिए। आप सब भी करेले के गमले की पोजीशनिंग करते हुए इस चीज़ का खास ध्यान रखें। पौधे को गमले में सेट करने के बाद इसमें पानी दें। शुरू के दिनों में पानी का खास ख्याल रखें। अगर पहले कुछ दिनों में पौधा डायरेक्ट सनलाइट में कुछ कुम्हला जाता है तो आप इसके लिए शेड भी कर सकते हैं। थोड़े ही दिनों में पौधा अपने आप को क्लाइमेट के हिसाब से ढाल लेगा और इसके कुम्हलाने की समस्या का अंत हो जाएगा। करेले को वर्टिकली ऊपर की तरफ़ ट्रेन करने के लिए आप सावधानी से इसके बेस से रस्सी बांधकर ऊपर की तरफ़ ले जाएँ। ये था हमारा करेले को छोटे गमले से बड़े गमले में ट्रांसप्लांट करने का तरीका। We hope कि हर साल की तरह इस साल भी हमें दिसंबर तक लगातार करेले का सुख मिलता रहे। इस वीडियो को बनाने के लिए Shashi जी को हमारा बहुत बहुत धन्यवाद। करेले को अपने किचन गार्डन में उगाने के लिए आप हमारे पिछले बनाए हुए वीडियो को भी देख सकते हैं। इसको द्वारा आपको जानकारी मिल गई कैसे आप करेले में फूल सूख के गिरने की समस्या का आप हल निकाल सकते हैं। साथ में आप उनमें ये भी देख सकते हैं कि कैसे आप करेले में कीड़े लगने से बचा सकते हैं।
उम्मीद है आपको वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा और आप इसको ज़रूर लाइक करेंगे। आगे आने वाले वीडियो की जानकारी के लिए आप एडी वीटग्रास के चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं Gautam, एडी वीटग्रास चैनल से आप सबसे विदा लेता हूँ। धन्यवाद।